दोस्तों, मैं हूं रजत और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, सीरियल Ghum hai kisikey pyaar main के पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे कहानी मिशन तक पहुंचने वाली है और मैंने कहा था कि आपको अगले वीडियो में बताऊंगा मिशन के बारे में। लेकिन दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मिशन के बारे में और इसी के साथ ही जानेंगे मिशन के बाद होने वाला कुछ ऐसा सीन जो कि आपने ना तो कभी सोचा होगा कि सीरियल में ऐसा कुछ हमें देखने को मिल सकता है और ना ही आपने कभी चाहा होगा। क्योंकि भला कैसा हो कि अगर विराट को उसको जिसने उसने बचाया जिसको उसने बचाया यानी कि सई को, वो सई ही विराट को सलाखों के पीछे भेज दे तो कैसा होगा। जानेंगे इन सब चीजों के बारे में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही मस्त ऐप लेकर आया हूं जिसका नाम है रमी सर्कल। रमी सर्कल हुनर दिखाने के लिए बहुत ही सेफ गेमिंग ऐप है जहां पर आप रमी खेलकर ढेर सारे पैसे जीत सकते हैं। रमी सर्कल एक बहुत ही सेफ गेमिंग ऐप है जहां पर एक करोड़ से ज्यादा एक्टिव प्लेयर्स है। तो अगर आपको रमी खेलना आता है तो यहां पर आप रमी खेलकर ढेर सारे पैसे जीत सकते हैं और अगर आपको रमी खेलना नहीं आता तो आप आसानी से प्रैक्टिस गेम्स खेलकर यहां पर रमी खेलना आसानी से सीख सकते हैं और उसके बाद कैश गेम के जरिए बहुत सारे पैसे जीत सकते हैं। इस पर डिपॉजिट करने के लिए ढेर सारे आसान तरीके अवेलेबल है। Paytm, PhonePe, debit card, credit card से आप आसानी से यहां पर डिपॉजिट कर सकते हैं और आपको पहले डिपॉजिट पर दो हजार रुपए तक का welcome bonus मिल सकता है। रमी सर्कल पे रमी खेलना काफी आसान है और ये फोन में काफी स्मूथली भी चलता है। आप खुद ही अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, आप भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर डाउनलोड कीजिए और रजिस्टर्ड करते ही दो हजार रुपए तक का बोनस पाइए। तो आप भी रमी खेलो और कैश जीतो।
This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly at your own risk.
तो जैसा कि दोस्तों अब तक मैं आपको पहले बता चुका हूं कि यहाँ पर पूरी तरीके से सम्राट जो है वो डी आई जी सर से कोऑर्डिनेट करने वाला है, उनसे सारी बातें लेने वाला है, सारी इन्फॉर्मेशन पता चलने वाली है। और इन्हीं सब चीज़ों के बीच में जो है सम्राट जाने वाला है विराट के पास भी, जहां पर विराट को भी इस बात का भनक लग जाने वाली है कि यहाँ पर पूरी तरीके से सई किडनैप हो चुकी है और यहाँ पर विराट को समझने में वक्त नहीं लगेगा कि सई कहाँ पर गई है। और ऐसे में यहाँ पर जहाँ पर डी आई जी सर ने बहुत ही अच्छी टीम तैयार की है सई को ढूंढने के लिए और उसका रेस्क्यू करने के लिए, तो यहाँ पर डी आई जी सर से कमान संभालने वाला है अपनी टीम की विराट। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर विराट जो है वो अपनी कमान संभालने वाला है टीम की और काफ़ी ज़्यादा परेशान वो हो जाएगा इस चीज़ को सोचकर कि सई को कहीं सदानंद नुकसान ना पहुंचा दे। और दूसरी तरफ सई नुकसान पहुंचाना तो दूर, सई तो यहाँ पर उन गुंडों को हिला कर रख चुकी है। जैसा कि इन सब चीज़ों के बारे में हम पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं कैसे सई ने वहां पर भी जाकर धमाल मचा दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों I think night का सीन आपको देखने को मिल सकता है जहां पर विराट अपनी फोर्स को लेकर पहुंचने वाला है उसके अड्डे पर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर विराट सभी को कहेगा कि फास्ट चलो एंड हमें बहुत ही जल्द वहां पर पहुंचना होगा, क्योंकि सई यूं ऐसे तो विराट सही से अलग हो चुका है, लेकिन असल में उसे कितनी चिंता है सही की ये कोई भी हर कोई जानता है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर वो फुल स्पीड से पहुंचने वाला है वहां पर अड्डे पर, और यहाँ पर उसके जो साथी पुलिस वाले हैं वो भी बहुत हैरान होंगे कि उनको एग्जैक्ट उतना ही रास्ता कैसे पता है कि यहीं पर सदानंद है। और यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें होने वाली है, उन सभी के बीच में बातें होने वाली है कि विराट सर आप कैसे कर सकते हैं, आपने ऊपर से ऑर्डर नहीं लिया, एंड काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर होगी। लेकिन फाइनली वो लोग लोकेशन पर पहुंच जाएंगे जहाँ पर सदानंद जो है पहले तो थोड़ी सख्ती करने वाला है सही के साथ, जैसा कि मैंने आपको बताया था, लेकिन उसके बाद जो है उन दोनों के बीच में काफ़ी सारी बातें होने वाली है एंड एक बार सही उसके गन पॉइंट पर भी होने वाली है। इसके बाद फाइनली दोस्तों यहां पर मिशन शुरू होने वाला है। विराट चारों ओर से उसकी घेराबंदी कर लेगा एंड ये मिशन दोस्तों ठीक उसी तरीके का होने वाला है जैसा कि पहले जगताप को पकड़ने के लिए विराट ने मिशन किया था जंगल के बीच में, जहां पर वो फायरिंग करने वाला है एंड सभी लोग जो हैं आपस में भिड़ने वाले हैं। और फाइनली दोस्तों यहां पर सदानंद के जो गुंडे हैं उसके गैंग जो है वो कमजोर पड़ने वाली है विराट के पुलिस फोर्स के आगे, और विराट फिर से गन पॉइंट पर ले लेने वाला है सदानंद को। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सदानंद बहुत ही शातिर और बहुत ही दिमागदार और बहुत ही खतरनाक भी है, और उसने भी सही को अपनी ढाल बनाकर विराट को अपने घुटनों पर ला ही दिया है। और उसने कहा है कि अगर तुम एक भी कदम आगे बढ़ाओगे तो सही को भूल जाओगे, सही इस दुनिया में रहेगी। और यहाँ पर पूरी तरीके से कहानी दो तरफा हो जाएगी, एक तरफ सही गन पॉइंट पर है, दूसरी तरफ विराट की गन जो है वो सदानंद के ऊपर है। फाइनली दोस्तों यहाँ पर पुलिस फोर्स की मदद से सदानंद का ध्यान भटकने वाला है और विराट सही को बचाकर उसे ही गन पॉइंट पर ले लेगा। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सदानंद जो है वो पूरी तरीके से ट्रैप में फंस जाने वाला है और यहाँ पर देरी ना करते हुए विराट सीधे ही उस लोकेशन से निकलने वाला है सही को लेकर, और सही को कहेगा कि तुम गाड़ी में बैठो और तुरंत यहाँ से चलो सही, तुम्हारा यहाँ से निकलना बहुत जरूरी है। यहाँ पर सही के दिमाग के पहले से ही काफी कुछ सदानंद भर चुका है गलतफहमियां, तो विराट के साथ जाना तो दूर, उसको टच करना भी उसका बर्दाश्त नहीं है। तो ऐसे में सही मना कर देगी कि मैं कहीं नहीं जाने वाली हूं, खासकर आपके साथ तो कहीं पर भी नहीं। पर विराट जोर आजमाइश करेगा क्योंकि पहले उसको लोकेशन से सेफली निकालना सबसे इंपॉर्टेंट है। और यहां से सही निकलने वाली है विराट के साथ ही। और यहां पर दोस्तों I think Sadanand को भी अरेस्ट होते हुए या फिर फरार होते हुए नजर दिखाया जा सकता है। और यहां पर दोस्तों कहानी इस मिशन के बाद सीधे ही पहुंचने वाली है डी आई जी सर के ऑफिस में। जी हाँ दोस्तों, ये मिशन मैंने तो आपको फटाफट से बता दिया, लेकिन एक से दो एपिसोड का आपको ये देखने को मिलेगा। एंड फिलहाल के टाइम पे सीरियल की स्पीड ठीक ठाक चल रही है, तो इस हिसाब से इस वीक के अंदर ही ये एपिसोड आपको, मिशन आपको देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद दोस्तों डी आई जी सर के ऑफिस में जब कहानी जाने वाली है तो यहाँ पर विराट को फूलों की माला और अवार्ड्स नहीं बल्कि ढेर सारे सवाल और जवाब मिलने वाले हैं। यहाँ पर डी आई जी सर कहेंगे कि एक बार तुम्हारे फिर से काबिलियत पर तो मुझे बिल्कुल शक नहीं है विराट, लेकिन इस बार शक है तो इस बात पे है कि आखिरकार तुम्हें एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन कैसे मिली कि सदानंद जिंदा है और सदानंद ने ही विराट सई को किडनैप किया है। और आखिरकार पूरी पूरी की पूरी पुलिस डिपार्टमेंट के पास जो इन्फॉर्मेशन नहीं थी उसकी लोकेशन की, तुम्हें एकदम सटीक जानकारी मिली तो कैसे मिली विराट? यहां पर विराट के लिए ये सारे सवाल जो है एकदम तीर की तरह साबित होने वाले हैं, क्योंकि इतना बड़ा घाव उसके शरीर पर, उसके पूरे करियर पर करने वाले हैं, जो कि बहुत ही मुश्किलात उसके लिए खड़ी कर देंगे। क्योंकि विराट के पास इन चीज़ों का जवाब नहीं है और वह ना ही डी आई जी सर को अतीत बता सकता है कि उसने वे सदानंद को मार दिया था गोली, लेकिन उसके बाद उसके अड्डे को छुपा लिया था पुलिस डिपार्टमेंट से। यहां पर दोस्तों पूरी तरीके से विराट से एक और सवाल वो पूछने वाले हैं और कहेंगे कि अगर ये सब चीजें मान लूं कि तुम्हारा अनुमान था, विराट कहने वाला कि मैंने अनुमान लगाया कि वहां हो सकती है, तो कैसे मान लूं कि अनुमान तो मान सकते हैं कि तुम्हारा ठीक है, लेकिन आखिरकार इस चीज का मैं क्या मतलब समझूं कि विराट सदानंद ने तुमसे बदला ना लेकर, मुझसे बदला ना लेकर, पुलिस फोर्स से बदला ना लेकर सही से बदला लिया। उसकी दुश्मनी तो हमसे और तुमसे होनी चाहिए थी, मिशन तो तुमने किया था और हमारी हमने तुम्हारा साथ दिया था, तो आखिरकार उसकी सही से कैसी दुश्मनी? तो यहां पर इस सवाल का जवाब भी विराट के पास नहीं होने वाला और डी आई जी सर के इन शब्दों के ट्रैप में विराट इस तरह फंसने वाला है कि उसकी आंखें फिर सीधे ही सलाखों के पीछे नहीं बल्कि कोर्ट रूम के अंदर खुलने वाली है, क्योंकि यहां पर सही सारा का सारा सच जो है वो डी आई जी सर के सामने रखने वाली है कि आखिरकार कैसे क्या हुआ था, क्योंकि जो पट्टी सदानंद ने सही को पढ़ाई है वो सेम टू सेम पट्टी जो है वो डी आई जी सर के आगे खुलने वाली है और विराट एक बार फिर से पूरी तरीके से गुनहगार यहां पर साबित हो जाने वाला है। जी हां दोस्तों, यहां पर पूरी तरीके से सच निकलकर सामने आएगा तो लीगल एक्शन जो है डी आई जी सर लेते हुए नजर आएंगे विराट के अगेंस्ट, और यहां पर विराट को कोर्ट रूम के दरवाजे तक को खटखटाना पड़ने वाला है। और यहां पर सही जो दोस्तों अपने जिसके कारण सही बची है यानी कि विराट, उसका सही सपोर्ट नहीं करने वाली है, बल्कि उसे उसके खिलाफ होकर डी आई जी सर का और पुलिस डिपार्टमेंट का साथ जो है वो सही देने वाली है। यानी कि दोस्तों कहानी आने वाले एपिसोड में बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि ऐसा सीन ना तो Ghum hai kisikey pyaar main पहले किसी ने देखा है और ना ही किसी ने सोचा है कि ऐसा भी सीरियल में हो सकता है। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है इस सीन के लिए, एंड मैं आपको बताने वाला हूं अगले वीडियो में कि आखिरकार ये कोर्ट वाला सीन कैसे होने वाला है और आखिरकार विराट इस सब चीज़ों से कैसे निकलता है या फिर नहीं निकलता है और आखिरकार उसमें क्या क्या आरोप लगेंगे, जानेंगे अगले वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट मैं आपको लगातार यहां पर पहुंचाता रहता हूं। कोई भी सवाल है सीधे instagram पर शेयर कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।